ये देखिए गाइस, लोन अमाउंट पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का है, अमाउंट क्रेडिट होंगे चार हज़ार चार सौ चौदह रुपये पॉइंट तीस पैसा। रीपेमेंट करनी होगी सात हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये की। रीपेमेंट डेट रहेगी सत्रह छः दो हज़ार चौबीस नेक्स्ट मंथ की। देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा, मान लीजिए चार हज़ार चार सौ चौदह रुपये तो आपके बैंक खाते में आ गए, सात हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये की आपको पेमेंट करनी है। मोटा मोटा पकड़ लीजिए तीन हज़ार रुपये का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका लगने वाला है, मतलब अट्ठाईस सौ उनतीस सौ रुपये का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका लगने वाला है। अप्रूवल अमाउंट मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, अमाउंट डिस्पर्स का है और रीपेमेंट डेट कितना, मतलब कितना समय मिल रहा है, सब चीज़ का यहाँ पर आपको देखने को बता रहा हूँ कि भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। अगर मान लीजिए सपोज डेट यहाँ से आप अप्लाई करते हो या फिर अप्लाई करने की सोच रहे हो तो भैया बिल्कुल बिल्कुल ध्यान से अप्लाई कीजिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। ओके, सो आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है वो एप्लीकेशन जिसका नाम है क्रेडिट ट्वेंटी फोर लोन, जिसमें आपको कोई इनकम प्रूफ अपलोड नहीं करना होता है, सिर्फ आपके सिबिल बेस पे ये लोन मिलता है। आपको जो अप्रूवल मिलेगा वो आपके सिबिल के अकॉर्डिंग मिलेगा। जैसे कि इनके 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 केस में यहाँ पे पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का अप्रूवल आया है। देन इसके बाद अमाउंट जो क्रेडिट होगा वो होगा चौवालीस सौ चौदह रुपये, जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट में ही शो किया था। Processing fees plus GST include लगा के दो हज़ार नौ सौ कुछ रुपये काट लिए जाएंगे इस अमाउंट से, और उसके बाद एक्स्ट्रा अमाउंट भी इंक्लूड कर दिया जाएगा, जिसमें आपको रीपेमेंट में आपको टोटल इंक्लूड करके पेमेंट करनी होगी। मतलब थोड़ा बहुत अमाउंट इसमें से भी कटेगा और थोड़ा बहुत आपके रीपेमेंट के चार्जेस पे भी कटेगा। तो मतलब वही सात हज़ार रुपये के आसपास जो है आपको पेमेंट करनी होगी, दैट्स इट. अब देखिए सबसे बड़ी बात है, रीपेमेंट आपको सात हज़ार तीन सौ इकहत्तर की करनी है। रीपेमेंट डेट रहेगी आपकी सत्रह छः दो हज़ार चौबीस की, मतलब मान लीजिए कि आपको पंद्रह दिन का टाइम पीरियड यहाँ पर देखने को मिल जाता है। हाँ, ये एन बी एफ सी है, नो डाउट, ये मैं क्लियर ज़रूर कहूँगा, लेकिन पता है क्या है, जितनी भी बड़ी बड़ी N B F C company क्यों ना हो भैया, लोन अमाउंट तो छोटा देते हैं लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा लेते हैं। आप खुद ही देख लीजिए, मान लीजिए सपोज that आप यहाँ से पाँच हज़ार रुपये का लोन ले भी लेते हो तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट अट्ठाईस सौ उनतीस सौ रुपये भी पंद्रह दिन के अंदर पे करना होगा। मतलब कि पर डे हंड्रेड रुपीज़, मतलब कि सौ रुपये आपको पर डे चार्जेस पे करने होंगे इस अमाउंट पर। आप सोच सकते हो। तो लेने से पहले एक बार भैया सोचना ज़रूर, मिल तो आपको सेम डे में जाएगा और विदिन टू मिनट के अंदर ही जाएगा, लेकिन कंडीशन यही है कि भैया रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। अगर आपको अप्लाई करना है तो मैं आपको बता देता हूँ, डायरेक्टली ये मनी ट्रांसफर दो मिनट के अंदर हो जाता है, समय आपका बिल्कुल नहीं लगेगा। आपको क्या करना है, गूगल पर जाना है, गूगल पर सर्च करना है क्रेडिट। जैसे ही आप सर्च करोगे क्रेडिट ट्वेंटी फोर आ जाएगा। इसमें से ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। डन क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। ये एप्लीकेशन की दो चीज़ें बहुत अच्छी लगी मुझे। पहली, आपको अप्रूवल के लिए वेट नहीं करना होगा और अमाउंट डिस्पर्स के वेट नहीं करना होगा। अगर अप्रूवल होगा तो इंस्टेंट हो जाएगा और रिजेक्ट होगा तो वो भी इंस्टेंट हो जाएगा। लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट कई ज़्यादा हाई है, बट कंडीशन आपके ऊपर है कि आप यहाँ से अप्लाई करना चाहते हो या फिर नहीं।